दरोगा का कितना बात की है? बीस हजार नौ सौ सैंतीस पदों का। उसका भी लड़का होता है, मतलब कंपटीशन में जन्म लिया, जन्म कहने का मतलब यह है कि जैसे ही कंपटीशन में गया लुसेंट पढ़ना चालू कर देता है, वाले के लिए पूरा समय निकल जाता है, समझे, और करने वाले एग्जाम को कुछ ही दिन में औकात दिखा के निकल जाते हैं, समझे। जय हिंद। बिहार में अभी बहुत मेगा वैकेंसी आने वाला है, इसी को लेकर हम बात करने वाले हैं इस चैनल पे। तो आप देखिए कि जो वैकेंसी अभी देख रहे हैं कि सबसे ज़्यादा पुलिस विभाग में वैकेंसी देखने को मिलेगा। ऐसा इसलिए है कि बिहार में चुनाव का काल आ गया है, समझे नहीं समझे, इसी वजह से वैकेंसी बहुत ज़्यादा देने वाला है। तो देखिए कल मतलब बुधवार के पेपर में आप देखेंगे कुल सड़सठ हजार पदों पर बिहार के मतलब पुलिस विभाग में वैकेंसी आने वाला है। तो उसी वैकेंसी को लेकर हम बात करेंगे और फाइनली इस वीडियो में हम बात करेंगे किसको, तो स्पेशली bihardaroga के लेकर, क्योंकि bihardaroga का मतलब अच्छा जॉब भी माना जाता है। और उसका बाद सबसे अच्छा bihardaroga में ये है कि आप देखते हैं कि एक साल के अंदर अंदर फॉर्म भरा के और फुलफिल दरोगा आपको बना देता है। तो देखिए इसी के बारे में हम फुल बात करेंगे और जानेंगे कि आप कैसे दरोगा बन सकते हैं और दरोगा से संबंधित आपके मन में जितना भी सवाल होगा फुल डाउट हम क्लियर कर देंगे, समझे। आपका सात से आठ तरह के मन में सवाल होगा, उन सभी सवालों को हम इस वीडियो में आपको आंसर दे देंगे, आपको पूरा समझ में आएगा कि क्या करना है नहीं करना है, समझे। ऐसा इसलिए है कि देखिए हम जितना भी जानकारी आपको देंगे वो ऑथेंटिक देंगे, क्योंकि इस प्रोसेस से हम भी गुजरे हुए हैं। समझ में आपको आ गया। तो देखिए ये सवाल आपका है, इन सभी सवालों का एक एक करके हम आपको आंसर देंगे। तो आप वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा तभी कुछ समझ में आपको आएगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं। देखिए हम बात किए किसका, bihardaroga, देखिए पुलिस विभाग का। तो पुलिस विभाग का आप देखे हैं कि हाल ही में सड़सठ हजार पदों पर मतलब गृह विभाग से निर्णय ले लिया गया है कि पुलिस विभाग में सड़सठ हजार पदों पर चयन होगा, समझे। जिसमें से देखिए अगर दरोगा की बात करें तो बीस हजार नौ सौ सैंतीस, मतलब नए पद दरोगा का कितना आएगा, बीस हजार नौ सौ सैंतीस पद अभी भी दरोगा के खाली है। तो आप देखिए एक ही बार में इतना पद नहीं आ सकता है, समझ में आपको आएगा। तो इसको कैसे लाया जाएगा, तो इसको चार पांच पीरियड में लाया जाएगा। तो आप समझ रहे हैं कि बस आप अगर अभी इंटर में भी हैं या आप B A part one part two में हैं, अगर आपका मतलब सोच है कि हम दरोगा ही बने, तो आप अभी से भी तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि आपके लिए भी विकल्प बचेगा। ऐसा नहीं है कि एक बार वैकेंसी आएगा आधा इंड हो जाएगा, मतलब बार बार इसका वैकेंसी आएगा, समझे। तो देखिए दरोगा का कितना बात की है, बीस हजार नौ सौ सैंतीस पदों का। उसको देखिए सिपाही, सिपाही कांस्टेबल, कांस्टेबल की बात अगर करें तो ये बाईस हजार दस पदों पर इसका चयन होने वाला है। कितना, बाईस हजार दस। और देखिए चालक सिपाही, चालक मतलब जो बिहार पुलिस का ड्राइवर होता है वो उसी को बोलते हैं हम चालक सिपाही, तो ये पचपन सौ पदों पर आने वाला है। डायल एक सौ बारह की अगर बात करें तो इसमें उन्नीस हजार दो सौ अट्ठासी वैकेंसी आने वाला है। डायल एक सौ बारह क्या है, तो आपको डायल एक सौ बारह अभी देखते होंगे, आप किसी भी मार्केट में जाते होंगे तो देखते होंगे कि उस गाड़ी पे डायल एक सौ बारह लिखा हुआ रहता है। ये आपातकालीन पुलिस का व्यवस्था किया गया है। अगर आप किसी परिस्थिति में फंस जाते हैं तो अगर एक सौ बारह पे आप कॉल करते हैं तो आपको तुरंत इमरजेंसी सेवा, मतलब तुरंत आपको सेवा मिल जाएगा, समझे। ये डायरेक्ट कॉल जाता है कहाँ पे, पटना, और पटना से फिर जिस डिस्ट्रिक्ट में आप हुई डिस्ट्रिक्ट को हेड क्वार्टर में जाता है, और हेड क्वार्टर से कहाँ जाता है आपके थाना में, और थाना से फिर आप जिस एरिया में उस एरिया में आपका पुलिस पहुंच जाता है। तो इस तरह से आपका वर्क करता है कौन, डायल एक सौ बारह। तो आप देखिए क्या है डायल एक सौ बारह, तो समझ में आ गया। अब अगर हम क्वालिफिकेशन की बात करते हैं इन सभी में, तो दरोगा के लिए आप किसी भी यूनिवर्सिटी से या किसी भी मतलब स्टेट से, भारत के किसी भी स्टेट से अगर आप बीएससी है, मतलब बीए फाइनल और बीएससी है, तो आप दरोगा के लिए एलिजिबल है, समझे। उसके बाद देखिए सिपाही, सिपाही के लिए आप आईएससी आईए कुछ भी है तो मतलब ट्वेल्थ पास है तो आप इसको भर सकते हैं, समझे, सिपाही के लिए। चालक सिपाही के लिए क्या है, चालक सिपाही के लिए भी आपका क्या है, इंटरमीडिएट पास होना बहुत जरूरी है, मतलब ट्वेल्थ पास। इसमें एक प्लस पॉइंट ये है कि आप इस कांस्टेबल को तो भर सकते हैं लेकिन इसको नहीं भर सकते। इसके पीछे रीजन क्या है, इसमें एक लाइसेंस का भी जरूरत है, जो आपका लाइसेंस होना चाहिए, साल या दो साल पुराना भी खोजता है। ऐसा नहीं कि आप लाइसेंस बना लिया भर दिए तो नहीं होने वाला है, समझे, ये जरूरी है। उसके बाद देखिए डायल एक सौ बारह, डायल एक सौ बारह में दरोगा का पद भी होगा, उसके बाद क्या होगा आपका बिहार पुलिस का भी पद होगा, समझे। तो ये ऐसा दिखा गया, तो आपको इसके बारे में समझ में आ गया पूरा, आशा करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए इधर हम बात करते हैं फाइनली उस चीज के बारे में जिसके लिए आप वीडियो देख रहे हैं। किसका बात करते हैं, बिहार दरोगा का। तो देखिए बिहार दरोगा की पहला देखिए ये इस तरह का आपका डाउट होगा। पहला डाउट देखिए एक सबके बारे में क्लियर करके बताते हैं, एक बार इसको थॉटली पढ़ देते हैं। पहला बात क्या है कि कितना पद पर होगा चयन, मतलब कितने पदों पर आएगा वैकेंसी। पहला बार जब दरोगा का अभी तो नहीं आया तो आएगा जब वैकेंसी, तो मतलब इससे पहले तो सिलेक्शन हो ही गया है, तो अब वैकेंसी जो आएगा वो कितने पदों पर आएगा ये आपके मन में होगा। दूसरा बात, कैसे करें तैयारी, दूसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन, कौन सा बुक पढ़े, मतलब बुक आपके लिए सबसे बेटर बेस्ट कौन सा होगा जो आपको सिलेक्शन दिला सके, समझ। तीसरा बात। चौथा बात क्या है, कितना मतलब कितना एग्जाम होगा, मतलब कितना कितना एग्जाम होगा इसमें, कैसे सिलेक्शन होगा, ये प्रोसेस। पांचवा प्रोसेस क्या है कि पांचवा क्वेश्चन आपका क्या है, कब तक आएगा नोटिफिकेशन, मतलब नोटिफिकेशन वेबसाइट पर कब तक आ जाएगा। उसका देखिए कि प्रीवियस ईयर पेपर कितना जरूरी है दरोगा बनने के लिए, जो पहले दरोगा के क्वेश्चन पूछा गया है वो प्रीवियस ईयर का पेपर कितना जरूरी है। सातवां क्वेश्चन है आपका कि ऑनलाइन पढ़े या ऑफलाइन पढ़े। आठवां क्वेश्चन है आपका कि बिहार दरोगा सिलेबस क्या क्या होता है। तो इन सभी का बारी बारी से हम बात करेंगे, आपको थॉटली पढ़ के पढ़ाएं। तो इन सभी का आप आंसर चाहते हैं तो प्लीज आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, शुरू से कल लास्ट तक देखिए, आपको पूरा समझ में आएगा। अगर आप दरोगा बनना चाहते हैं तो वीडियो को अच्छे से देखिए, वरना फिर प्रॉब्लम होने वाला है आपको। समझ में आ गया। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है कि कितना पद पर होगा चयन। तो देखिए पद की अगर हम बात करते हैं तो डायरेक्टली हम जैसा कि बताइए उनतीस हजार नौ सौ सैंतीस पे कभी नहीं आएगा वैकेंसी। तो सर आएगा कितना पद? तो देखिए इसमें क्या होता है कि हमेशा 2000 और 2500 के बीच में वैकेंसी देखने को मिला है, या 1500 से लेकर 2500 के बीच में। अब देखिए तो आपको जो वैकेंसी आने वाला है वो आपको 2300 से लेकर 2500 के बीच में आएगा। आपका 2400 कुछ आ जाए, 2300 कुछ आ जाए, ये वैकेंसी पहली बार आपको देखने को मिलेगा, मेन दरोगा का वैकेंसी। समझ में आ गया। अब देखिए इसका जो वैकेंसी देता है उस आयोग का नाम क्या है, बीपीएसएससी आयोग। क्या है, बीपीएसएससी आयोग। इसी में से एक एस मिटा दीजिएगा तो बीपीएससी हो जाएगा, बिहार पुलिस सर्विस कमीशन, जिससे डीएसपी वगैरह बनता बनते हैं, समझे। तो वो बीपीएससी नहीं, BPSSC, Bihar police subordinate service commission, समझे। अब देखिए इसका न्यू वैकेंसी अभी दो तरह का बात चल रहा है, जिसमें दो वैकेंसी आने वाला है। पहला देखिए जो दरोगा के, दरोगा से पहले जो आपको वैकेंसी अभी देखने को मिलेगा, हाल ही में फरवरी के लास्ट तक आपको देखने को मिल सकता है, या नहीं तो मार्च के फ़र्स्ट वीक में। डायल 112 क्या है? डायल 112 वैकेंसी। तो डायल 112 में ही आपको दरोगा का मिलेगा। इसमें कुल पदों की अगर बात करें डायल 112 में तो आठ सौ सतासी, कितना पदों पर वैकेंसी आने वाला है? आठ सौ सतासी मतलब कि नौ सौ वैकेंसी। अब आप कहिएगा सर ये तो बहुत कम है चौबीस सौ की अपेक्षा, तो कम नहीं है, आपको पता होना चाहिए, क्योंकि उत्पाद दरोगा का और ईएसआई का इन्फोर्समेंट सब इंस्पेक्टर का 200 और 300 पे उसका सिलेक्शन होता है, समझे? उसमें भी लोग सिलेक्शन लेते हैं और उसका भी कटऑफ वैसे ही रहता है जैसे 2400 या 2300 वाले दरोगा का रहता है। बस तो समझ में आ गया। तो आठ सौ सतासी मतलब 900 वैकेंसीज भी आपके लिए बहुत बड़ा मायने रखता है और आपको सीट तो एक ही चाहिए, समझ में आ गया। अब देखिए न्यू वैकेंसी, उसका देखिए मेन वैकेंसी कब तक आएगा, जो मेन दरोगा था चौबीस सौ वाला बाईस सौ वाला वो वाला। तो देखिए अब हम बात करते हैं इसका कैसे करें तैयारी। तो जो तैयारी आपको करना है इसके लिए एक प्रोसेस है, जो प्रोसेस हम आपको नीचे बताएंगे। देखिए कौन सा बुक पढ़े, अगर बुक की हम बात करें तो देखिए बुक अगर आपको बात करें तो सब आप बताते हैं कंपटीशन का जितना भी लड़का होता है, मतलब कंपटीशन में जन्म लिया, जन्म कहने का मतलब ये है कि जैसे ही कंपटीशन में गया लुसेंट पढ़ना चालू कर देता है। देखिए लुसेंट किसी भी कंपटीशन का शुरुआत का जर्नी माना जाता है, समझे। तो लुसेंट पहला नंबर आपको पढ़ना है, लुसेंट को शुरू से लेके लास्ट तक आपको चटनी जैसे चाट जाना है, समझ में आ गया। किसको? लुसेंट को, मतलब लुसेंट को पूरा रट लेना है। दूसरा बात, जब लुसेंट आप क्लियर कर लिए तो उसके बाद क्या पढ़ना है आपको? करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स आपके शुरू में बहुत मायने रखेगा, नीचे हम बताएंगे करंट अफेयर्स। उसके बाद एक आता है करान बुक। ये तीन बुक आपके अंदर अगर आ गया तो पीटी में आपका सिलेक्शन हो गया। पीटी में मतलब दरोगा के पहला एग्जाम में, समझे, प्रथम पड़ाव को आप पार कर लीजिएगा। दूसरा देखिए अगला क्वेश्चन क्या है आपका, सॉरी ये चार होता, देखिए कितना मतलब कितना एग्जाम होगा, कैसे सिलेक्शन होगा। तो देखिए इसका एग्जाम की अगर बात करें तो इसमें दो एग्जाम होता है। पहला होता है आपका पीटी। पीटी एग्जाम वो एग्जाम होता है जिसमें सिर्फ आपको पास करना होता है, उसका कटअप निर्धारित होता है सिर्फ आपको पास करने के लिए। अगर उस पड़ाव को आप पास कर देते हैं, कहने का सेंस ये है कि आप टॉस जीत जाते हैं तो उसके बाद क्या होता है, मैच होता है। तो उसी तरह का है, जिस तरह आप ये पीटी में सिलेक्शन पाते हैं, पीटी में आपका सिलेक्शन हो जाता है, मार्क्स को अगर मान लीजिए सड़सठ कटअप गया, कितना गया पीटी का सड़सठ, या मान लीजिए साठ कटअप गया, आपने अगर साठ नंबर ले आया तो आपका सिलेक्शन हो गया। किसी लड़का ने पैंसठ नंबर ले आया, किसी ने सत्तर ले आया, तब भी आप ही के बराबर वो माना जाएगा। तो पीटी में आपको सिर्फ पास हो जाना है, मतलब जितना कटअप जाएगा उतना नंबर ला के आपको पास हो जाना है। पीटी एग्जाम में टोटल बीस गुना आपका रिजल्ट देता है, तो बीस गुना रिजल्ट बीस या इक्कीस गुना रहता है, उसमें आप आ जाइए। उसके बाद मेंस होता है इसका। अब देखिए इसके बाद क्या होता है आपका मेंस होता है। कौन सा पेपर? मेंस। देखिए यहाँ बात समझिए, पीटी हो गया, पीटी में आप पास हो गए, बीस से इक्कीस गुना लड़के में आ गए, मतलब चौबीस सौ अगर वैकेंसी है तो उसका बीस गुना कर दीजिए, उतने में आप आ गए। दूसरा समझिए मेंस, मेंस की अगर हम बात करें तो पीटी के बाद इसका होता है मेंस। अब 20 गुना जो लड़कों का रिजल्ट दिया गया है, मतलब 2400 का अगर आप 20 गुना कीजिएगा तो लगभग 21 गुना पचास हजार के करीब पहुंचेगा। तो पचास हजार का आप क्या होगा, मेंस होगा। मेंस में क्या है, अब 14 गुना लड़का को उसमें से छांट के निकाल देगा, अब कितना बचेगा, छह गुना। तो छह गुना लड़कों को आप रिजल्ट देगा किसमें, पांच से छह गुना लड़का का मेंस में। किसमें देगा? मेंस में। और मेंस में रिज़ल्ट देगा, उसके बाद इन लड़कों का होगा क्या आपका फ़िज़िकल। तो जो बारह से तेरह हज़ार मेंस में बचा उसका क्या होगा? फ़िज़िकल। इस तरह का प्रोसेस चलता है। तो ये हो गया। और जब आप फ़िज़िकल को पास कर जाते हैं तब आपके आता है मेरिट, उसके बाद आपका हो जाता है सिलेक्शन, आप बन जाते हैं दरोगा। समझ में आ गया। अब देखिए कब तक आएगा इसका नोटिफिकेशन, मतलब आपका नोटिफिकेशन कब तक आएगा। तो देखिए हम जैसा कि बताएँ, डायल 112 का सबसे पहले आने वाला है। क्या आने वाला है? डायल 112 का आपका इससे पहले आने वाला है। तो डायल 112 की अगर हम बात करें तो ये आपका फरवरी के लास्ट तक या मतलब मार्च के फ़र्स्ट वीक में डायल 112 को देखने के मिल सकता है। उसके बाद ही ये मेन दरोगा आएगा। अब समझिए आपके मन में ये डाउट होगा कि अरे यार दोनों कैसे आ जाएगा, कोई डिफरेंस करके देगा, तो ऐसा नहीं है। हम आपको बता दें कि ईएसआई का मतलब ईएसआई इंफोर्समेंट सब इंस्पेक्टर और चौबीस सौ छियालीस दरोगा दोनों का एक साथ प्रोसेस चल रहा था, तो उसी हिसाब से हम आपको बता रहे हैं ये दोनों आ सकता है, ऐसा आप मत सोचिए कि नहीं आएगा। अगला समझिए, छठा क्वेश्चन आपके मन में क्या होगा कि प्रीवियस ईयर पेपर कितना जरूरी है। तो प्रीवियस ईयर पेपर बहुत जरूरी है। देखिए प्रीवियस ईयर पेपर आपके लिए आपके लिए इस तरह से जरूरी है कि प्रीवियस ईयर जिस तरह सब्जी में तेल होता है उसी तरह मान के चलिए कि प्रीवियस ईयर का पेपर मायने रखता है दरोगा के लिए। क्यों? क्योंकि आपको हम बताते हैं पांच से छह क्वेश्चन, कितना? पांच से छह क्वेश्चन आपका, या कभी कभी सात से आठ क्वेश्चन रिपीटेड रहता है क्वेश्चन सेम टू सेम, समझे। अगर हम बात करें चैप्टर वाइज का, मतलब देखिए क्वेश्चन तो सेम टू सेम रिपीट नहीं होगा, लेकिन उस चैप्टर से आने का चांसेस। तो देखिए प्रीवियस ईयर को आप पढ़ते हैं तो चैप्टर वाइज रिवीजन कीजिएगा तो कम से कम आपका साठ क्वेश्चन सेम टू सेम आ जाता है। क्या आता है? सेम टू सेम साठ से सत्तर क्वेश्चन, मतलब देखो देखो यही चैप्टर से आया, जैसे गांधी जी मतलब गांधी इरविन समझौता हो गया, या मानकर चलिए भारतीय क्रांतिकारी हो गया, समझे, हिमालय हो गया ज्योग्राफी में, पॉलिटी में राष्ट्रपति हो गया। तो अगर उससे आया क्वेश्चन तो कंफर्म अगला में भी आएगा। तो इस तरह से साठ क्वेश्चन आपका रिपीटेड होता है चैप्टर वाइज, लेकिन सेम टू सेम अगर डाटा क्वेश्चन कहिएगा तो छह से सात क्वेश्चन आठ क्वेश्चन रिपीटेड हो जाता है। तो आपको समझ समझ में आ गया कि प्रीवियस ईयर क्यों जरूरी है, समझे। तो प्रीवियस ईयर आपके लिए बहुत ही ज्यादा मायने रखता है। आगे समझिए, ऑनलाइन पढ़े या ऑफलाइन। अगर आपने शुरुआत किया है तो आप ऑफलाइन पढ़िए पहले। क्या पढ़िए? ऑफलाइन। क्यों? क्योंकि आप ऑनलाइन पढ़िए, ऑनलाइन पढ़िएगा तो ऑनलाइन में आपको पूछने का ज्यादा ऑप्शन नहीं होता है। जब तक कि आप मास्टर से क्वेश्चन पूछेगा तब तक क्या घसक के निकल जाएगा। इसलिए आप ऑफलाइन पढ़िए पहले, कहीं पे चले जाइए ऑफलाइन पढ़िए। अगर आपके पास सुविधा नहीं है तब आप ऑनलाइन पढ़िए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये आपका हो गया। तो आपको जो अच्छा बैठता है वो पढ़िए। अगर आप मैच्योर स्टूडेंट है, आपने अगर दरोगा के एग्जाम में पहले भी बैठा है तो आप सबसे ज्यादा सेट प्रैक्टिस कीजिए, समझे। और तैयारी का सबसे अच्छा तरीका है, अगर आप पुराने हैं नए हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप सबसे अच्छा ये तरीका है कि आप क्यूज कीजिए। क्या कीजिए? क्यूज। क्यूज कीजिएगा तो आपको बहुत ज्यादा ही तैयारी में बिल्डअप होगा, समझ नहीं समझे, ये है। उसके बाद आठवां क्वेश्चन आपका क्या है कि बिहार दरोगा का सिलेबस क्या होगा। तो देखिए बिहार दरोगा सिलेबस, इसके लिए हम आपको नया एक वीडियो बना देंगे, तो आप बताइएगा हमको कमेंट करके, सिलेबस हम आपको पूरा का पूरा बता देंगे कि आपको कैसे कैसे तैयारी करना है, इसमें कौन कौन से चैप्टर आते हैं, कहाँ से क्या आता है, हिस्ट्री में से कौन चैप्टर पढ़ना है, किसको स्किप कर देना है, समझे, बायो में से कौन पढ़ना है, किसको छोड़ देना है, समझे। देखिए एक होता है study, एक होता है स्मार्ट study. तो study और स्मार्ट study में यही अंतर है कि देखिए, आप कोई लड़का अगर आठ आठ घंटा पढ़ता है, उसका रिजल्ट अगर गड़बड़ा आता है, कोई दो घंटा पढ़ के क्यों ले आता है, दोनों का पढ़ने का अंतर यही रहता है कि दो घंटा वाला सिर्फ उसी चीज को पढ़ा जो एग्जाम में आता है, आठ घंटे वाला क्या पढ़ा है कि जो एग्जाम में नहीं आता उस पर ज्यादा फोकस कर दिया, जो आता है उस पर कम कर दिया, इस वजह से बीच में उसका नहीं डूब गया, समझे। तो ऐसा आपको नहीं करना है। तो हम आपको सिलेबस में ये बता देंगे जिससे आएगा ही आएगा, श्योर कंफर्म आपको बता रहे हैं, वैसा आएगा। हम बोल देंगे कि इस चैप्टर से आना तय है तो आवे करेगा, समझे। अब देखिए पीटी, मेंस, फिजिकल, ये तीनों आप क्वालिफाई करते हैं तो आपको उसके बाद मेरिट आता है, आप दरोगा बन जाते हैं। और हम कामना करते हैं कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आने वाला समय में आप दरोगा बने और दरोगा बनिएगा भी, समझे। तो हम आपको इतना समझा पाए और सिलेबस के लिए हम आपको बता दें कि हम आपको अच्छे से बता देंगे। और आपको तैयारी करने का सबसे अच्छा तरीका फिर बताते हैं, एक ही तरीका है कि आप अगर थोड़ा मोड़ा जानते हैं तो क्यूज कीजिए। और एक बात देखिए, क्यूज का तरीका बताते हैं आपको। अगर क्यूज आपको करना है तो क्यूज में हमेशा एक सीनियर लड़के को रखिए जिसने रिजल्ट कभी ना कभी दिया है, किसी न किसी चीज में उसको लुसेंट पे, करंट अफेयर्स पे, इस सब पे थोड़ा थोड़ा कमांड हो, समझे। वो क्या करेगा, आपको मार्गदर्शन का काम करेगा। और लड़का का संख्या क्यूज में पाँच से छह होना चाहिए। अगर दस से पंद्रह आप कर देते हैं तो वो क्यूज नहीं, फिर आपका पार्लियामेंट संसद भवन बन जाता है, उसमें से कोई कुछ कोई कुछ बोलेगा, समझे। इससे आपका तैयारी फिर गड़बड़ा जाएगा। तो आपको पाँच से छह लड़कों का ग्रुप बनाना है, अच्छे से तैयारी करना है। और देखिए तैयारी करने की अगर बात करें तो देखिए आप सोचने वाले के लिए पूरा समय निकल जाता है, समझे, और करने वाले एग्जाम को कुछ ही दिन में औकात दिखा के निकल जाते हैं, समझे। तो यही आपको करना है। आपको क्या करना है कि स्मार्ट study कीजिए, अच्छे से तैयारी कीजिए। और रहा बात दरोगा की, तो कुछ दिन अब इस पे, इस चैनल पे हम आपको दरोगा से संबंधित प्रैक्टिस सेट भी कराएंगे, समझे। और उसके बाद इस तरह से क्लास भी आपको देंगे। तो आपको क्या कैसा लगा जानकारी, ये आप जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।